प्रस्ताव नमस्कार दोस्तों आज कुछ खबरें यूपी चुनाव से यूपी चुनाव में क्या अखिलेश का साथ देंगे राकेश टिकैट? समाजबाती पार्टी प्रमुख ने दिया ये प्रस्ताव अखिलेश ने कहा कि राकेश टिकैट अगर हमारे साथ चुनाव लड़ेंगे तो मैं उनका स्वागत करता हूँ वे किसानों के एक बड़े नेता हैं और उनका आंदोलन भी राजनीती से दूर रहा है ऐसे में ये फैसला उनको लेना है अगर वे चुनाव लड़ने की इच्छा रखते हैं तो हम इसका स्वागत करेंगे आप जब पूरे प्रदेश में किसानों का मुद्ध काफी बड़ा माना जा रहा है तब लखीम पुरहनसा की वज़र से भी किसानों का एक वर बीजेपी से नाराज बताया जा रहा है उसी बीच अखिलेश यादव का टिकेट को लेकर दिया ये बयान कई समीकरन बदल सकता है वैसे बातचीत के दौरान अखिलेश यादव ने पीम मोदी की प्रचार पर भी बात की जब पूछा गया कि क्या उनका मुकाबला इस बार पीम मोदी से है इस पर अखिलेश साफ मना कर गए उन्होंने कहा उनके साथ पूरा युवा वोटर खड़ा हुआ है उन्होंने कहा कि यूपी चुनाव है इसलिए चहरा भी योगी नहीं है वही पर पीम का नाम लेने से बे इसलिए बच रहे हैं कि यूपी का चुनाव है केंदर का नहीं वही अभी चुनाव में समाजवाड़ी पार्टी की लाल टोपी पर भी सियासत तेज हो दे है पीम ने भी जोरदार हमला करके इसे रेड अलर्ट बता दिया है अब अखिलेश कहते हैं कि बीजेपी इमोशन्स नहीं समझती है ये लाल रंग बीजेपी के लिए खत्रे की घंटी है इशारा है कि उनकी सरकार जाने वाली है उनके मुताबिक मादुरगा का रंग लाल होता है सिंदूर का रंग लाल रहता है लेकिन बीजेपी ये सब नहीं समझती तो देखें आगे क्या होता है तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ इस वीडियो को लाइक जरूर करें धन्यवाद